और वीडियोस के लिए लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।
नेताजी ने यदि बिजली पानी का बिल जमा नहीं कराया है और वह चुनावी मैदान में उतर गया है तो वह इस लायक नहीं होगा, क्योंकि निर्वाचन आयोग ने इस बार के विधानसभा चुनाव में सख्ती बरतना शुरू कर दिया है और कड़े नियम लागू किए हैं ताकि साफ सुथरी और अच्छी छवि के उम्मीदवार मैदान में उतर सके। गड़बड़ी की सभी संभावनाओं को खत्म करने के लिए निर्वाचन आयोग ने कई नए नियम लागू कर दिए हैं। इस बार के विधानसभा चुनाव में उम्मीदवारों को सरकारी विभागों से नो ड्यूज यानी कि कोई बकाया नहीं का प्रमाण पत्र जमा कराना होगा। जिस तरह पंचायत चुनाव में सरपंच उम्मीदवारों से सरकारी विभागों के नो ड्यूज का फॉर्म जमा कराया जाता है, ठीक उसी तरह आगामी विधानसभा चुनाव में उम्मीदवारों को सरकारी नो ड्यूज का अतिरिक्त हलफनामा देना पड़ेगा। इस बार का विधानसभा चुनाव उन अभ्यर्थियों के लिए भी परेशानी का सबब बन सकता है जो सरकारी आवास में रह रहे हैं और उनका आवास, बिजली, पानी, टेलीफोन का बिल बकाया है। ऐसे बकायादार विधानसभा चुनाव नहीं लड़ सकेंगे। आयोग ने ऐसे लोगों के लिए नाम निर्देशन पत्र के साथ नई व्यवस्था करते हुए एक अतिरिक्त शपथ पत्र जोड़ा है। इसमें अभ्यर्थियों को शपथ देनी होगी कि उन पर कोई बकाया नहीं है। इसके अलावा नाम निर्देशन पत्र में भी बदलाव किया गया है। इस बार अभ्यर्थी को शपथ पत्र देना होगा, साथ ही आपराधिक मामलों के विवरण को भी नाम निर्देशन पत्र में शामिल कर दिया है। नामांकन फॉर्म में ही उम्मीदवार द्वारा दी जाने वाली जानकारी के कॉलम बढ़ा दिए गए हैं। इसके अलावा फॉर्म 26 के साथ अतिरिक्त नो ड्यूज हलफनामे को भी अनिवार्य कर दिया गया है। उसके अनुसार अभ्यर्थियों को ये लिखित देना होगा कि उन्हें पिछले 10 सालों से कोई सरकारी आवास आवंटित नहीं हुआ है, या फिर जो सरकारी आवास आवंटित है उसका पिछले 10 सालों में चालू चुनाव की अधिसूचना तक कोई भी देय राशि आवास, बिजली, पानी या फोन का बिल बकाया नहीं। इसलिए चुनाव लड़ने से पहले नेताजी जरा संभल जाइएगा।